नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यसभा में लाए गए धन्यवाद प्रस्ताव का जवाब दिया। बुधवार को उन्होंने कांग्रेस पार्टी और उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे पर तंज भी कसा। उन्होंने कहा कि संसद में दो कमांडरों की गैर मौजूदगी का खड़गे ने फायदा उठाया था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि कांग्रेस 40 सीटों पर भी जीत हासिल नहीं कर सकेगी। पीएम मोदी ने बगैर नाम लिए राहुल गांधी पर तंज कसा। उन्होंने कहा, मैं उस दिन तो कह नहीं पाया, लेकिन मैं खड़गे जी का विशेष आभार प्रकट करता हूं। बहुत ध्यान से सुन रहा था खड़गे जी उस दिन मैं, और ऐसा आनंद आया, ऐसा आनंद आया और ऐसा बहुत कम मिलता है। लोकसभा में तो कभी-कभी मिल जाता है, लेकिन वह दूसरी ड्यूटी पर है तो मनोरंजन कम मिलता है। उन्होंने कहा, लेकिन लोकसभा में खल रही मनोरंजन की कमी को आपने पूरा कर दिया और मुझे खुशी इस बात की थी कि माननीय खड़गे जी काफ़ी शांति से बोल रहे थे, समय भी काफ़ी लिया था। मैं सोच रहा था कि आज़ादी मिली कैसे, इतना सारा बोलने की आज़ादी मिली कैसे। बाद में मेरे ध्यान में आया कि जो दो स्पेशल कमांडर रहते हैं वो नहीं थे, आजकल नहीं रहते हैं। पीएम मोदी ने कहा, इसलिए बहुत भरपूर फायदा आदरणीय खड़गे जी ने उठाया। मुझे लगता है कि उस दिन खड़गे जी ने सिनेमा का एक गाना सुना होगा कि ऐसा मौका फिर कहाँ मिलेगा। और खड़गे जी भी एम्पायर नहीं हैं, कमांडोज नहीं हैं, तो उन्हें चौके छक्के मारने में मज़ा आ रहा था। एक बात खुशी की रही कि उन्होंने जो एनडीए के लिए 400 सीटों का आशीर्वाद दिया है, मैं इस आशीर्वाद को सर आंखों पर रखता हूँ। शुक्रवार को ही संसद में खड़गे ने कहा था कि भाजपा अब 400 सीटें जीतने की बात कर रही है। उन्होंने कहा था, आपको इतना बहुमत है, पहले 330 से 334 थी, अब तो 400 पार हो रहा है। कांग्रेस अध्यक्ष के बयान के बाद पीएम मोदी समेत भाजपा के सांसद मुस्कुराते हुए नजर आए। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।